Target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो हम लोग बात करेंगे उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की परीक्षा एपीएस एग्जाम की। आज एपीएस एग्जाम संपन्न हो गया, कैसा रहा पेपर, कितने प्रतिशत विद्यार्थियों ने परीक्षा दी, क्यों विद्यार्थियों ने परीक्षा छोड़ दी, पेपर का पैटर्न आज का कैसा था, कट ऑफ कितनी जा सकती, इस पर चर्चा करेंगे। वैसे मैं बता दूं कि मेरा जो टेलीग्राम चैनल है वहां पर मैंने ये पेपर डाल दिया है, आप लोग जाकर के वहां पर भी देख सकते हैं। आ, तो वीडियो को पूरा देखें, हम लोग कट ऑफ पर भी चर्चा करेंगे। और आगे बढ़ने से पहले एक सूचना है उन विद्यार्थियों के लिए जो विद्यार्थी किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं, वे सभी अभ्यर्थी टेस्ट बुक के इस बेस्ट ऑफर का लाभ ले सकते हैं जिसका नाम है सिलेक्शन बेमिसाल। और वास्तव में ये ऑफर इसलिए है कि टेस्ट बुक का 10 साल पूरा हुआ है कंपटीशन की दुनिया में, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कितने विद्यार्थियों का सिलेक्शन हुआ है और कितने इसके यूजर हैं। यहाँ किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी करने के लिए जो सबसे महत्वपूर्ण चीज होती है वो होती है मॉक टेस्ट, और ऑनलाइन मॉक टेस्ट का ये सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर ये ऑफर है, ये देख सकते हैं सिक्स मंथ टेस्ट बुक का जो पास है वो मात्र दो सौ उनहत्तर रुपये में कर दिया गया है, और जो टेस्ट बुक पास प्रो है सिक्स मंथ वाला, इसकी कीमतें मात्र तीन सौ उनसठ रुपए कर दी गई है। इसमें भी अगर आप लोग एक कोड का प्रयोग करते हैं टी डब्ल्यू पी, तो आप लोगों को दस प्रतिशत की इसमें एक्स्ट्रा छूट भी मिल जाएगी। और आप किसी भी प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हो, सारी परीक्षाओं के मॉक टेस्ट आपके लिए ओपन हो जाएंगे, चाहे रेलवे की, बैंक की, यूपीपीसीएस की, आरओ एआरओ की, पुलिस कांस्टेबल की, सारी की सारी भर्तियां इसमें कवर की गई हैं। तो जल्दी जाकर के आप लोग ऑफर का लाभ ले सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं, और सबसे पहले तो देख लेते हैं पेपर कैसा था। और ये देख सकते हैं आप लोग, ये एपीएस का जो आज का पेपर है वो पेपर है। एक सौ पचास प्रश्न इसमें पूछे गए थे, जिसमें से पचास क्वेश्चन के आसपास लगभग कंप्यूटर के थे, जिसे आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं। पचास क्वेश्चन हिंदी के थे और पचास जो क्वेश्चन है वो सामान्य अध्ययन के थे। पेपर में अगर देखें तो वैसे मैं एक बात और बता दूं कि उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की भर्तियों के जो भी विद्यार्थी तैयारी करते हैं, चाहे वो आर ओ ए आर ओ के विद्यार्थी हों, चाहे वो पीसीएस के विद्यार्थी हों, जितने भी पेपर हुआ करें ना लोक सेवा आयोग के, सारे पेपर को देखा करिए कि क्या पैटर्न इस समय लोक सेवा आयोग को चल रहा है और क्या प्रश्नों का स्तर है। सामान्य अध्ययन का जो पेपर है वो तो निश्चित तौर पर देखा करें, currentaffair भी देखा करें, ताकि आप लोगों को एक अनुमान लग जाएगा कि इस समय लोक सेवा आयोग का ट्रेंड क्या होता है। मैं हमेशा से वीडियो में कहा करता हूं, तो जितने भी विद्यार्थी आर ओ ए आर ओ के और पीसीएस के, वे सभी देख लें, देख लें कि जो currentaffair है वो किस स्तर का आ रहा है और कब तक का आ रहा है। जीएस भी देख लें, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसमें कुछ भी ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा चौंकाने वाला पेपर हो। हालांकि एपीएस के विद्यार्थियों को जरूर लग सकता है, क्योंकि बहुत सारे एपीएस के ऐसे भी विद्यार्थी हैं जिन्होंने नई नई तैयारी शुरू की है और जो अदर एग्जाम्स की तैयारी करते हैं स्टेनो वगैरह की, उनको थोड़ा सा पेपर ये टफ लग रहा होगा। तो ये एग्जाम लोक सेवा आयोग करवाता है तो उसका अपना एक अलग स्टैंडर्ड थोड़ा सा रहता ही है। और यहाँ पर देख सकते हैं ऐसे बहुत सारे प्रश्न आप लोगों को देखने को मिल जाएंगे जो बहुत सारी प्रतियोगी परीक्षाओं में इसके पहले भी पूछे गए हैं। ये तो विद्यार्थियों से मेरी बात हुई है, अभी बहुत सारे विद्यार्थी भी रास्ते में हैं, कानपुर से कुछ लोग आ रहे हैं, कुछ लोग कहीं से आ रहे हैं। और विद्यार्थियों को यही कहना था कि नहीं सर, हमें कोई भी आश्चर्य नहीं हुआ, पेपर जिस तरीके से आना चाहिए, जिस तरीके से आता है उसी प्रकार का पेपर था। और वहीं पर अगर हम बात करें जैसे पेपर का जो CUT OFF होता है, CUT OFF कई चीज़ों पर डिपेंड करता है, जिसमें से सबसे बड़ा कारण तो होता है पेपर का पैटर्न। तो पेपर का पैटर्न तो आप लोगों ने एग्जाम दे ही लिया है, आप लोगों ने देख ही लिया होगा। और दूसरा जो कारण होता है वो होता है पदों की संख्या। तो आपको पता है कि 328 के आसपास पद हैं, तो पद भी ठीक है, पद बहुत कम नहीं है और पद ठीक है, तो 328 पद हैं। और तीसरा जो कारण होता है कि कितने विद्यार्थियों ने परीक्षा दी, तो एक लाख के आसपास जो विद्यार्थी हैं उन्होंने आवेदन किया, एक लाख सात हजार सात सौ पचास। परीक्षा कितने विद्यार्थियों ने दिया है? परीक्षा आधे से भी कम विद्यार्थियों ने दिया है, चाहे वो सर्दी वाली बात हो या इसमें बहुत सारे ऐसे विद्यार्थियों ने भी आवेदन कर दिया था जिनको लग रहा था कि परीक्षा में देरी हो सकती है और हो सकता है कि हमारी टाइपिंग या शॉर्ट हैंड दुरुस्त हम कर लेंगे। तो शॉर्ट हैंड में टाइपिंग में ज़मीन आसमान का अंतर है। जहां पर टाइपिंग को आप लोग तीन महीने में सीख सकते हैं अच्छी तरीके से, जो स्पीड मांगी जाती है अमूमन पच्चीस और तीस की, तो टाइपिंग में तो विद्यार्थी कवर कर लेते। और लेकिन जो शॉर्ट हैंड होता है, शॉर्ट हैंड में कम से कम आठ महीने या एक साल लग जाता है। तो अक्षर को समझने में ही कम से कम तीन महीने लग जाते हैं, दो से तीन महीने अक्षर को याद करने में कि किसका कौन सा इशारा है। और अक्षर को समझने से और केवल लिख लेने से कुछ नहीं होता जब तक आपकी स्पीड ना आए। तो विद्यार्थियों को समझ में आ गया होगा कि यह शॉर्ट हैंड हमारे बस का नहीं है, हम इतनी जल्दी इसको कंप्लीट नहीं कर पाएंगे। तो ज़्यादातर इसमें जिन्होंने परीक्षा छोड़ी है वो वही विद्यार्थी हैं जिनका शॉर्ट हैंड अच्छा नहीं था या उनको समझ में आ गया था कि हम शॉर्ट हैंड क्लियर नहीं कर पाएंगे। तो यही कारण था। जो मेरी बात हुई विद्यार्थियों से, तो किसी का कहना है कि चौबीस की कक्षा में ग्यारह विद्यार्थी, किसी ने कहा दस विद्यार्थी। तो कानपुर में तो एक विद्यालय था जहां पर पचहत्तर पचहत्तर विद्यार्थी एक एक क्लास में थे। तो वहां पर बताया, लड़कों ने बताया कि केवल तीस या चालीस विद्यार्थी ही थे उनकी कक्षा में, तीस या चालीस विद्यार्थी। तो मुझे लगता है जिस प्रकार से विद्यार्थी गोरखपुर, मेरठ, कानपुर इत्यादि से जो जानकारी दे रहे हैं, इस हिसाब से अगर देखा जाए, हालांकि शाम तक हो सकता है समाचार पत्रों के माध्यम से कल ऑफिशियल जानकारी दे दी जाएगी कि कितने विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है, लेकिन जहां तक मेरी जानकारी है चालीस से पैंतालीस प्रतिशत विद्यार्थियों ने ही परीक्षा दी है।
40 से 45 प्रतिशत विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है और 55 से 60 प्रतिशत के बीच के जो विद्यार्थी हैं उन्होंने एग्जाम को छोड़ दिया है। यानी कि अपीयर होने वाले की संख्या भी लगभग इतनी है जितनी आप लोग यहाँ पर देख रहे हैं। 40 से पैंतालीस हजार विद्यार्थियों ने पेपर दिया है। और इसमें भी अभी आप लोगों ने नोटिफिकेशन में देखा होगा कि कई गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। हाँ, एक बात मैं और कहूंगा कि आप लोग अभी अपने कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। ये अभी मोटा मोटा आंकड़ा है और अभी जो अच्छे आंकड़े हैं वो शाम तक पता चलेंगे। अभी विद्यार्थियों ने अच्छी तरीके से मिलाया भी नहीं है, विद्यार्थी रास्ते में है और इसलिए मैंने आप लोगों को एक मोटा मोटा आंकड़ा बता दिया है। और अभी मैं बताऊंगा कि कट ऑफ के बारे में विद्यार्थियों का क्या कहना है, लेकिन आप लोग भी अपना बताएं कमेंट में कि आपकी क्लास में कितने विद्यार्थी थे और आपके कितने प्रश्न सही हैं, ये आप लोग बताएं। ये डिपेंड करता है कि इससे एग्जैक्ट कट ऑफ का आइडिया हमें मालूम चल जाएगा। तो इसके बारे में एक अलग से कल वीडियो बना दूंगा, लेकिन जो मुझे जानकारी विद्यार्थियों ने दी है कि सर जो कट ऑफ है इस बार सामान्य वर्ग का वो 90 से पंचानवे के आसपास हो सकता है। देखिए, इसमें पीसीएस के बहुत ज़्यादा जो विद्यार्थी हैं वो तो बैठते नहीं है, शॉर्ट टाइपिंग होती तो बैठ जाते, रिस्क ले लेते कि हाँ हो सकता है आर ओ आर ओ भी वही देते रहते हैं। तो ये शॉर्ट हैंड की वजह से पीसीएस वाले विद्यार्थी लड़के इसमें नहीं आते। इसके लिए पर्टिकुलर वही विद्यार्थी इसमें बैठते हैं जो स्टेनो वगैरह के एग्जाम देते रहते हैं। तो इसमें 90 से 50, ये 90 से पंचानवे के बीच में ये सामान्य वर्ग की कट ऑफ हो सकती है। और अगर हम बात करें ओबीसी की, ओबीसी की और जनरल की लगभग बराबरी समझिए। हाँ, एससी की जो कट ऑफ है उसमें जरूर अंतर आपको देखने को मिल सकता है, 80 से लेकर के 85 के आसपास, 80 से 85 के आसपास। महिलाओं की संख्या भी आज काफी थी परीक्षा में। और आप लोगों से ये भी कहूंगा कि आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि आप लोगों को उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग के सभी अपडेट्स सबसे पहले मिलते रहें। और इन छात्रों का जो परिणाम की अगर हम लोग बात करें तो इन छात्रों का जो परिणाम है वो अप्रैल के महीने में या मार्च के महीने में, ज़्यादा संभावना है कि मार्च के महीने में ही इन छात्रों का जो परिणाम है वो जारी कर दिया जाए। तो ठीक है दोस्तों, ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो आपको अच्छा लगा हो, आपके काम का हो तो लाइक अवश्य कर दें। जिन छात्रों ने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।